हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Welcome to Divya blog and food. और आज मैं आप लोग के साथ एक अनदर रेसिपी लेकर आई हूँ, समर स्पेशल, जो बनाने में बहुत ही इजी है और बहुत ही हेल्दी benifits होता है। मैं यहाँ पे आपके साथ शेयर कर रही हूँ जामुन शॉट्स की रेसिपी, जिसको ईज़िली हम बना सकते हैं और डेली यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने 300 ग्राम के लगभग मैंने यहाँ पे जामुन ले लिए थे, उसके सारे बीज मैंने निकाल लिए हैं। ये बहुत ही ईज़िली नाइफ से निकल जाता है। तो इस तरह से हम इसको निकाल लेंगे। और यहाँ पे मैंने यहाँ पे थोड़े से ले लिए, मैंने आठ से दस मैंने यहाँ पे पुदीने के पत्ते ले लिए, मिंट लीव्स, फ्रेश पुदीने के पत्ते लीजिएगा। और इसको हम ग्राइंडर जार में डालेंगे। इस तरह से हम इसमें मिंट भी ऐड कर देंगे। अब मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ वन टेबल स्पून शुगर। अगर आप डायबिटीज़ के पेशेंट हैं तो आप नहीं भी यूज़ कर सकते हैं। टू टेबल स्पून मैंने यहाँ पे शुगर ले लिया है। हाफ़ टेबल स्पून टेस्ट के अकॉर्डिंग आप यहाँ पे काला नमक ले लीजिएगा, ब्लैक सॉल्ट, और कुछ आइस क्यूब्स ले लिए हैं। अब बस इसको हम ग्राइंड कर लेंगे। तब तक ये ग्राइंड हो रहा है, मैं इसको ग्राइंड कर लूँगी। अब हम थोड़ा सा जो हमारे जो ग्लास हैं शॉर्ट्स वाले, उसको हम थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे। तो इस तरह से नींबू के टुकड़े को इस तरह से इसके इसको लाइनिंग करेंगे। और यहाँ पे आप सॉल्ट या फिर आपके पास अगर पाउडर शुगर है तो उसमें भी आप इसको डिप कर सकते हैं, तो बहुत ही अच्छा लुक आ जाता है इससे। इस तरह से आप इजीली कर सकते हैं। यहाँ पे मेरे पास पाउडर शुगर नहीं थे, मैं यहाँ पे सॉल्ट ही यूज़ कर रही हूँ। और देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं ये। इस तरह से हमें देख सकते हैं आप। इस तरह से मैंने कर लिया है। अब हम इसमें जो हमारे शॉर्ट्स बनाए थे जामुन के, वो हम इसमें डालेंगे, सर्व कर लेंगे। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनता है। इसमें मिंट फ्लेवर बहुत ही टेस्टी लगता है ये। और अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करिएगा, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। और कमेंट बॉक्स में बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। देख सकते हैं कितना खूबसूरत सा लुक आया है जामुन शॉट्स का। इस तरह से मैंने इसको थोड़े से मिंट लीव्स के साथ इसको डेकोरेट कर लिया। Thanks for watching.